Aimim के नेता चाहते हैं कि खड़गे साहब प्रधानमंत्री बने।
रिमोट कंट्रोल किसी और के पास नहीं हो तो वैसे दलित के बेटा को हम लोग चाहेंगे कि देश के सबसे ऊंचे पद पर वो रहे। हम लोग इस चीज के समर्थन में है। दलित के बेटा का सम्मान अगर सबसे ज्यादा कोई पार्टी के पास है तो ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के पास है। ममता बनर्जी जी के इस चीज के लिए साधुवाद उनको करते हैं कि उन्होंने देश के सबसे ऊंचे पद पर किसी दलित के बेटे का नाम लिया। ये वैसा हिंदुस्तान है जिसमें माइनॉरिटी के लिए और दलितों के लिए जगह नहीं है।
हमारे साथ Aimim के नेता शमीमुल हक साहब हैं। क्या ओवैसी साहब खड़गे साहब को प्रधानमंत्री के लिए समर्थन करेंगे? क्योंकि आज़ादी के बाद पहली बार ऐसा होगा कि कोई दलित प्रधानमंत्री बनेगा अगर India Alliance के लोग जीतते हैं तो।
हम लोग जो है ममता बनर्जी जी के इस चीज़ के लिए साधुवाद उनको करते हैं कि उन्होंने देश के सबसे ऊंचे पद पर किसी दलित के बेटे का नाम लिया और ये ख्वाब उन्होंने देखा और हम लोग भी इस चीज़ के अपना समर्थन में है, लेकिन हम लोगों को वैसा ही दलित चाहिए जो बाबा साहेब के संविधान को माने और उनके बताए गए रास्तों पर चले और दलितों के हक की बात रखे। जिस दलित के मुंह में, में, में अगर ज़बान हो, वो किसी के इशारे पर मैं नाचने वाला नहीं हो। अगर वैसा दलित है तो हमारी पार्टी सबसे आगे बढ़ कर के उनके लिए तैयार खड़ी है।
तो Aimim के नेता चाहते हैं कि खड़गे साहब प्रधानमंत्री बने।
मैंने आपको बताया कि अगर दलित का वो बेटा जो बाबा साहेब के आदर्शों को मानता हो और उनके आदर्शों के लिए और दलितों के लिए उसकी आवाज़ हो, उसके मुंह में अगर जबान हो, तो उस दलित के बेटा का सम्मान अगर सबसे ज़्यादा कोई पार्टी के पास है तो ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के पास है।
जैसे आप लोग कह रहे थे ना खुल के कि मायावती को प्रधानमंत्री का चेहरा बनाया जाए, मायावती को इंडिया दल में शामिल किया जाए, तो अब जो है मायावती जी भी इसका समर्थन कर रही हैं, उनके लोग भी कर रहे हैं कि ठीक है, हाँ दलित का बेटा प्रधानमंत्री हो।
बिल्कुल, दलित का बेटा प्रधानमंत्री हो और वो दलितों की बात रखे और, और देश में जो दलितों की हालत है उस हालत पे अगर बात करने लायक हो, वो सिर्फ अपना रिमोट कंट्रोल किसी और के पास नहीं हो, तो वैसे दलित के बेटा को हम लोग चाहेंगे कि देश के सबसे ऊंचे पद पर वो रहे।
क्या बिहार में जो जातीय जनगणना हुआ है उसका जो असर है सभी दलों में दिख रहा है?
बिल्कुल दिख रहा है। जातीय जनगणना के हम लोग समर्थन में थे, हमारी पार्टी भी जो है अपना समर्थन में है। और जातीय जनगणना में जो हमसे हमारी हिस्सेदारी की बात होनी चाहिए, हमारी राजनीतिक, हमारी शैक्षणिक, हमारी सामाजिक, हमारी आर्थिक हिस्सेदारी की बात होनी चाहिए। और जातीय जनगणना के लिए हम लोग जो है, मैं कि बिहार सरकार को पहले भी हम लोगों की ओर से साधुवाद था, आज भी हम लोगों की ओर से साधुवाद है।
मायावती को अप्रोच किया जा रहा है, congress के कई नेता ऐसे हैं जो चाह रहे हैं कि मायावती इंडिया गठबंधन में शामिल हो। क्या owaisi साहब को भी ऑफर आया है कि आइए इंडिया गठबंधन में शामिल होएं होने के लिए?
नहीं नहीं, हम लोगों के नाम से तो उनके पेट में ऐंठन जो है शुरू होती है।
इनके पेट में दर्द
ये जो अपना इंडिया नाम रख करके जो इन लोगों ने अपना जो है अपना गठबंधन रखा है, ये वैसा हिंदुस्तान है जिसमें माइनॉरिटी के लिए और दलितों के लिए जगह नहीं है।
लेकिन अब इमरान प्रताप गढ़ी हैं, सलमान खुर्शीद हैं, तो ये भी माइनॉरिटी का कहीं ना कहीं चेहरा है।
ये लोग ये लोग वैसा फेस हैं कि सलमान खुर्शीद साहब कोई ये भी जानकारी नहीं होगी कि बिहार में माइनॉरिटी की जनसंख्या क्या है और यहाँ माइनॉरिटी की हालत क्या है और उन लोगों के नाम को ज़बरदस्ती स्टिकर के रूप में जो है अपना साट दिया गया है और उनके नाम को भजाया जा रहा है।
बिहार में 18 परसेंट मुसलमान है, तो क्या जिस तरीके से लालू यादव, तेजस्वी यादव, नीतीश कुमार कहते हैं कि जिसकी जितनी आबादी उसकी उतनी हिस्सेदारी, तो क्या उतनी आबादी के हिसाब से मुसलमानों को यहाँ टिकट मिलेगा?
इन लोगों के कथनी और करनी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये लोग बोलते कुछ और हैं और पीठ पीछे कुछ और जो है इनका खेल होता है। और इसी खेल को को हम लोग लोगों के सामने लाने के लिए हमारी पार्टी पूरी तरह से प्रयासरत है। और आज भी आप लोगों ने देखा कि हमारे सदर साहब ने जो जातीय जनगणना के आधार पर जो हमारी स्थिति है, हमें कितने माने सरकारी नौकरियों से माने वंचित रखा गया है, इस चीज़ का आज जो है हमारे सदर साहब ने मैं कि भंडाफोड़ किया है और आने वाले वक्त में इस चीज़ को हम लोग जनता के भी सामने रखेंगे।
कितने सीट पर ओवैसी साहब बिहार में चुनाव लड़ेंगे लोकसभा में?
ये तो ऊपर की बात है, अभी जो है हम लोगों के अपना संगठन के ऊपर ये सब हो रहा है और उम्मीद है कि हम लोग 10 से 12 सीटों पर बिहार में इलेक्शन हर हाल में लड़ेंगे।
किसके लिए? बीजेपी के लिए, अपने लिए?
खुद के लिए।
क्योंकि आप पर ये आरोप लगता है।
नहीं, वो तो आरोप इसलिए अपना लगाते हैं ताकि ताकि मैं कि मुसलमानों को वो एक ओर से अपना भटका सके। अगर बीजेपी की ओर से सबसे साफ और सबसे अगर खरा खरा किसी का प्रतिरोध होता है तो वो ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का ही होता है।
थर्ड फ्रंट की तैयारी है आप लोगों की?
बिल्कुल तैयारी है और बातचीत आगे हो रही है। हो सकता है कि नए साल में आपको एक जो है मैं कि नए न्यूज़ मिल जाए।
पहले आप चाह रहे थे कि आप लोग मायावती के साथ थर्ड थर्ड फ्रंट की तैयारी करेंगे, थर्ड फ्रंट बनाएंगे, लेकिन अब जो है मायावती को अप्रोच किया जा रहा है, तो हो सकता है कि मायावती इंडिया गठबंधन में शामिल हो जाए, तो फिर किसके साथ जाएंगे आप लोग?
हम लोगों की पार्टी हर उस पार्टी की ओर से हम लोगों की ओर से दावत है जो बाबा साहेब के संविधानों को मानने वाले हैं और जो शोषित और वंचितों की आवाज़ जो है मैं कि बनने वाले हैं, उन सारी पार्टियों को हम लोग एक साथ जो है रखेंगे और हम लोग खुले मंच से मैं कि नया साल में इस चीज़ का हम लोगों की ओर से घोषणा होगा।
शमीम साहब हैं, ओवैसी पार्टी, ओवैसी साहब की पार्टी के नेता हैं, कह रहे हैं कि अगर कोई बाबा साहेब के विचारों पर चलता है और अगर दलित का बेटा है, अगर वो प्रधानमंत्री बनता है, तो ओवैसी साहब और उनकी पार्टी जो है उस चीज़ का समर्थन करती है। बहरहाल आपकी क्या प्रतिक्रिया हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर हैं तो लाइक करिए, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर हैं तो सब्सक्राइब करिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।